दोस्तों, अगर आप mutual fund के माध्यम से एक passive income regular basis पर मंथली आप अपने बैंक अकाउंट में चाहते हैं, या फिर आप एक ऐसे पर्सन है जो कि प्राइमरी सोर्स ऑफ इनकम आपका सैलरी है और वो सोर्स ऑफ इनकम आपका बंद हो चुका है, चाहे आप रिटायर हुए हो या फिर आपकी जॉब छूट गई हो, दोनों कंडीशन में मंथली बेसिस पर आपने एक्सपेंसेस को वहन करने के लिए आपको पैसे की जरूरत पड़ती है। और अगर आप एकमुश्त पैसा इन्वेस्ट करके या फिर SIP के माध्यम से एक अच्छा कॉर्पस जनरेट कर चुके हैं तो उसी mutual fund के माध्यम से आप SWP plan access कर सकते हैं, जिसके माध्यम से एक फिक्स अमाउंट जो कि आप तय करेंगे आपके मंथली बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा एएमसी के माध्यम से। अब यहां पर जब भी हम mutual fund में इन्वेस्ट करते हैं तो हमें वहां पर mutual fund house company के द्वारा यूनिट्स अलॉट किए जाते हैं। अब ये यूनिट क्या होता है, जैसे आप शेयर मार्केट में स्टॉक्स में पैसे को इन्वेस्ट करते हैं तो पर्टिकुलर किसी भी कंपनी के स्टॉक्स को जब आप परचेज करते हैं तो उस दिन जो उस कंपनी के शेयर का प्राइस होता है और जितना आपने इन्वेस्टमेंट किया, टोटल इन्वेस्टमेंट में पर शेयर प्राइस से अगर हम लोग डिवाइड कर दें तो टोटल कितने शेयर अलॉट होते हैं वो हमें पता चल जाता है। इसी प्रकार से जब आप mutual fund में इन्वेस्ट करते हैं तो mutual fund जो है वो पर्टिकुलर किसी एक कंपनी का स्टॉक्स नहीं है, बल्कि कई कंपनियों का वो ग्रुप ऑफ स्टॉक्स है, यानी बहुत सारी कंपनियों के पोर्टफोलियो में वो जो एएमसी है आपका पैसा इन्वेस्ट करती है। तो पर्टिकुलर किसी एक कंपनी का स्टॉक्स तो आपको अलॉट होगा नहीं, क्योंकि बहुत सारी कंपनियों में आपका पैसा इन्वेस्ट हो रहा है। तो उस दौरान वो एएमसी जो है वो mutual fund जो है उसका एनएवी होता है, यानी कि नेट एसेट वैल्यू। जिस प्रकार से आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर रहे थे तो वहां पर पर शेयर प्राइस होता था, उसी प्रकार से जब आप mutual fund में इन्वेस्ट करते हैं तो वहां पर चूंकि अलग-अलग कंपनियों के शेयर वहां पर हैं तो पर शेयर प्राइस नहीं होता है वहां पर, बल्कि वहां पर एनएवी होता है, नेट एसेट वैल्यू, और उससे डिवाइड करके टोटल इन्वेस्टमेंट जो आप करेंगे उसमें एनएवी से डिवाइड करके आपको यूनिट्स अलॉट किए जाते हैं एमसीए के माध्यम से। अब ये एएमसी जो आपको यूनिट अलॉट कर रही है, जब आप SWP करते हैं तो इसी यूनिट्स में से कुछ यूनिट, जितना भी आप पैसा फिक्स करेंगे उस पैसे को यूनिट में कन्वर्ट करके वो आपके सेल करके और या फिर रिडीम करके आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट किया जाता है। अब यहां पर जनरल सा प्रश्न सबके मन में उठना लाजमी है कि जब हमारे यूनिट्स जो कि हमने परचेज करते समय हमें अलॉट किए गए थे वो तो चूंकि फिक्स है और बार-बार हर मंथ में उसी में से यूनिट सेल आउट होकर के हमारे बैंक अकाउंट में क्रेडिट होगा, तो कभी ना कभी तो एक ऐसा समय आएगा कि ये यूनिट्स ही खत्म हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो क्या SWP के माध्यम से हम रेगुलर बेसिस पर लॉन्ग टर्म के लिए पैसा जनरेट कर पाएंगे या नहीं? क्या भविष्य में जाकर के हमारा ये पैसा कभी खत्म हो जाएगा? ऐसे तमाम प्रश्न जो भी आपके मन में उठते होंगे और SWP से रिलेटेड जो भी आपके मन में शंका होगी वह इस वीडियो में दूर हो जाएगी। अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं FinoBit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
दोस्तों, SWP के मैकेनिज्म को अभी पूरे मैथमेटिकल कैलकुलेशन के माध्यम से हम लोग समझेंगे यूनिट वाइज, ताकि चीज़ें पूरी तरीके से क्लियर हो जाए। उससे पहले हमें थोड़ा सा बेसिक स्ट्रक्चर इसको समझना होगा कि SWP काम कैसे करता है। एक बाल्टी यहाँ पर मैं मान लीजिए इस प्रकार से बाल्टी है, ठीक है, इसमें एक नल लगा हुआ है जहाँ से नल खोल करके आप पानी निकाल सकते हैं, और ऊपर से इस बाल्टी में एक नल लगा हुआ है जो कि लगातार इसमें पानी को भरने का काम कर रहा है, ठीक है। अब ये जो ऊपर जो नल लगा हुआ है इसका स्पीड, ये जो पानी निकलने वाला नल है इससे तेज़ है। देखिए पानी जो निकल रहा है वो इतने फोर्स से निकल रहा है और पानी जो आ रहा है बाल्टी में वो इतने फोर्स से आ रहा है। तो क्या कभी ये बाल्टी खाली हो सकता है? कभी भी खाली नहीं होगा, ज़िंदगी में कभी खाली नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जितने स्पीड से पानी आ रहा है उससे कम स्पीड से पानी निकल रहा है, या फिर इसका उल्टा समझिए, जितने स्पीड से पानी निकल रहा है उससे ज़्यादा दुगने स्पीड से पानी आ जा रहा है। तो ये बाल्टी कभी खत्म होने का सवाल ही नहीं उत्पन्न होगा। इसी मैकेनिज्म पर, इसी स्ट्रक्चर पर SWP plan को डिसाइड किया गया है। यानी कि SWP plan के अंतर्गत जो आप फिक्स अमाउंट तय करते हैं कि मुझे मंथली बेसिस पर इतना अमाउंट चाहिए, वो हमें इस प्रकार से तय करना होता है कि हम जो अपने इन्वेस्टमेंट में से मंथली जो पैसे निकाल रहे हैं वो इतना हो कि जितना हमें इंटरेस्ट मिल रहा है उससे वो कम हो। तभी तो ये समझिए कि ये इंटरेस्ट मिल रहा है, यानी हमारा पैसा बढ़ रहा है, ग्रो हो रहा है इस इंटरेस्ट रेट से। अब इस रेट से कम, यानी कि कम हम पैसा निकालेंगे तभी तो हमारा पैसा ग्रो करेगा और कभी खत्म नहीं होगा। तो यानी कि मान लीजिए mutual fund में अगर हमें 12% का एनुअलाइज्ड CAGR के माध्यम से रिटर्न मिल रहा है तो हम कितना निकालेंगे, इसका जस्ट आधा, यानी कि 6% के रेट से हम लोग निकालेंगे। अब ये 6% जो होगा या फिर 12% जो हमें मिल रहा है एनुअलाइज्ड मिल रहा है, यानी वार्षिक दर के हिसाब से मिल रहा है, और हमें मंथली बेसिस पर चाहिए, तो एक साल में चूंकि 12 महीने होते हैं और हमें साल का सिर्फ 6% निकालना है, तो 6 को हम लोग किससे डिवाइड कर देंगे, 12 से। क्यों 12 से डिवाइड किया? क्योंकि एक साल में 12 महीने होते हैं और ये 6% हमें वार्षिक मिल रहा है, तो इसे जब डिवाइड करेंगे तो इसका वैल्यू जो आएगा वो 0.5% आएगा। यानी कि जो भी हमारा हमारा इन्वेस्टमेंट होगा उसका आधा प्रतिशत प्रत्येक महीने हम SWP plan के लिए अमाउंट सेट करेंगे, ठीक है। आधा प्रतिशत क्यों सेट किया मैंने? मैंने अब भी आपको उदाहरण बता दिया कि बाल्टी में हम लोग अगर जो पानी निकाल रहे हैं वो अगर आधे स्पीड से निकालेंगे तभी ये संभव है कि हमारा पानी कभी खत्म ना हो। मान लीजिए कि अगर हम लोग ये कर दें कि 12% हमें CAGR मिल रहा है और मैं 13% के हिसाब से निकालने लग रहा हूँ या फिर 20% के हिसाब से निकालने लग रहा हूँ सालाना, तो उस दौरान क्या होगा, जितने स्पीड से पानी आ रहा है उससे ज़्यादा स्पीड से हम लोग पानी निकाल रहे हैं, तो ये तो कभी ना कभी जाकर के खत्म हो जाएगा। तो हमें इस प्रकार से सेट करना होता है कि जितने स्पीड से पानी आ रहा है उसके आधे ही स्पीड से हम लोग पानी को निकालें, यानी जितना रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें एक्सपेक्टेड है मिलने का mutual fund में उससे आधे रेट पर मंथली बेसिस पर हम SWP सेट करें ताकि हमारा पैसा कभी खत्म ना हो। ये तो हो गया ऊपर ऊपर कि किस प्रकार से किस मैकेनिज्म पर SWP काम करता है। अब चलिए मैथमेटिकल कैलकुलेशन के माध्यम से समझते हैं।
दोस्तों, यहाँ पर अगर मैं ये एज्यूम करूँ कि मैं 50 लाख रुपया इन्वेस्ट करना चाहता हूँ और इस 50 लाख से जिस भी mutual fund में मैं इन्वेस्ट करूँगा, अगर मैं ये मान करके चलूँ कि मेरा पैसा ग्रो नहीं कर रहा है, मतलब कि मैं बिल्कुल कैलकुलेशन को सिंपल रखने के लिए, आपको समझाने के लिए ये मान करके चल रहा हूँ कि मेरा पैसा जो है वो बिल्कुल कांस्टेंट है। कांस्टेंट कहने का मतलब कि मार्केट के उतार चढ़ाव या फिर ग्रोथ को मैं अभी के लिए इग्नोर कर रहा हूँ। आगे आप समझेंगे क्यों मैंने इग्नोर किया था मैथमेटिकल को आसान रखने के लिए, और आगे उसको इंक्लूड करते हुए भी मैं आपको समझाऊंगा कि क्यों आपका पैसा कभी भविष्य में खत्म ही नहीं होगा। मान लीजिए मैंने 50 लाख इन्वेस्ट किया और इस समय अगर मैं देखूं H D F C balance advantage fund जो कि हाइब्रिड टाइप का फंड है, अगर इसमें आप SWP स्टार्ट करने के लिए 50 लाख पैसे इन्वेस्ट करते हैं, यहाँ पर मैं बिल्कुल क्लियर कर दूं कि ये कोई भी इन्वेस्टमेंट के लिए रिकमेंडेशन नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए वीडियो बनाई गई है। तो किसी भी mutual fund में इन्वेस्ट करने से पहले आप अपने पर्सनल एडवाइजर से सलाह जरूर ले लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं 50 लाख इन्वेस्ट करना चाहता हूँ और इस समय इसका जो एनएवी का रेट चल रहा है, यानी इस दर से आपको यूनिट्स अलॉट किए जाएंगे। मैंने कितना इन्वेस्ट करने के लिए कहा है, 50 लाख, और कितना यूनिट्स हमें मिलेगा उसको कैलकुलेट करने के लिए हमें इसके आज के एनएवी के रेट से हमें मल्टी डिवाइड करना होगा, यानी पाँच सौ चार दशमलव चार चार से। तो इसमें डिवाइड करके हमें पता चल जाएगा कि हमें कितने यूनिट मिलने वाले हैं। दोस्तों आप स्क्रीन पर देखिए 50 लाख जो मेरा इन्वेस्टमेंट है और आज के एनएवी के रेट से मैंने डिवाइड कर दिया, तो टोटल जो हमें यूनिट्स अलॉट किए जाएंगे वो आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा। टोटल जो यूनिट हमें मिलेंगे वो नौ हज़ार नौ सौ ग्यारह दशमलव नौ आठ, यानी कि ऑलमोस्ट अगर राउंड फिगर हम लोग कर दें तो 9,912 यूनिट हमें मिलेंगे। अब ये यूनिट जो मिले 50 लाख इन्वेस्ट करने पर, ये तो टोटल फिक्स हो गए। अब ये यूनिट तो घटेगा बढ़ेगा नहीं। अब जो हम SWP करेंगे, यानी मंथली बेसिस पर हमारे बैंक अकाउंट में जो पैसे आएंगे, इसी यूनिट में से निकाल करके और उसे सेल आउट करती है एएमसी और हमें आ, हमारे बैंक अकाउंट में पैसे को क्रेडिट करती है। जब ये फिक्स है, अब ये बढ़ना नहीं है हमारे 50 लाख के इन्वेस्टमेंट में, जब ये फिक्स है और इसी में से बार बार निकल रहा है, तो क्या ये कभी खत्म होगा? नहीं खत्म होगा। कैसे नहीं खत्म होगा, चलिए समझते हैं। दोस्तों मैंने अभी आपको बताया कि जो टोटल हमारा इन्वेस्टमेंट होता है उसका केवल 0.5% या फिर ईयरली अगर आप देखें तो 6% हमें निकालना चाहिए। ये ईयरली है और ये मंथली है, ठीक है। तो अगर हम लोग 0.5% निकाले 50 लाख का, ठीक है, मैं यहाँ पर आपको कैलकुलेशन दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए ये 50 लाख हो गया, इसका 0.5% अगर हम लोग निकाल देते हैं तो आता है पच्चीस हज़ार रुपये। आप स्क्रीन पर देखिए टोटल जो वैल्यू आती है पच्चीस हज़ार रुपये, यानी कि मंथली बेसिस पर 50 लाख इन्वेस्ट करके हम मंथली बेसिस पर पच्चीस हज़ार रुपया निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए पच्चीस हज़ार रुपया निकालने के लिए हमें कितने यूनिट को सेल आउट करना पड़ेगा, तो इसके लिए हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, पच्चीस हज़ार हमें निकालना है और एक यूनिट का दाम आज के डेट में पाँच सौ चार रुपया चौवालीस पैसे था, यानी कि आप स्क्रीन पर देखिए लगभग हमें कितना बेचना पड़ेगा, हमें बेचना पड़ेगा उनचास दशमलव पाँच पाँच यूनिट जो है mutual fund का, वो एएमसी हमारे जो टोटल हमारा इन्वेस्टमेंट था, जो यूनिट हमें इन्वेस्टमेंट के समय अलॉट किया गया था, उसमें से इतना यूनिट निकाल करके हमें हमारे बैंक अकाउंट में पैसे को क्रेडिट कर देगी और ये हर महीने हो रहा होगा। मैंने आपको वीडियो में बताया था कि मैं स्टार्टिंग में ये एज्यूम करूंगा कि हमारा पैसा कांस्टेंट है, मार्केट के उतार चढ़ाव से ये आगे या फिर पीछे घट बढ़ नहीं रहा है, ठीक है। तो जो टोटल हमें यूनिट्स अलॉट हुए थे उसमें से इतना यूनिट माइनस हो जाएगा, ठीक है। जो हमें टोटल यूनिट्स अलॉट हुए थे 9,912 और मंथली बेसिस पर जो हमें यूनिट सेल आउट करके हमारे बैंक अकाउंट में 25,000 मिलेगा, उसमें से अगर हम लोग डिवाइड कर दें 9,912 टोटल यूनिट में एक महीने से निकलने, एक महीने में निकलने वाले यूनिट से अगर हम लोग डिवाइड कर दें तो टोटल कितने महीना हमारा इन्वेस्टमेंट हमें रेगुलर इनकम बना करके देगा वो आ जाएगा 200 महीने, 200 महीने आ जाएगा, जो कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। टोटल ये 200 महीने तक आपका जो 50 लाख का इन्वेस्टमेंट है वो चलेगा। और ये 200 महीना जो चल रहा है वो आप किसी भी mutual fund में इन्वेस्ट करें उसका एनएवी कुछ भी चल रहा होगा, आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट कुछ भी होगा, अगर आप 0.5% निकालते हैं हर महीने तो आपका 200 महीने ही चलेगा, ये फिक्स होता है। आगे वीडियो में मैं दूसरे mutual fund के अलग एनएवी और अलग इन्वेस्टमेंट अमाउंट के हिसाब से भी मैं आपको कैलकुलेट करके दिखाऊंगा, ताकि चीज़ें आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाए। अब ये चूंकि महीने में है तो हमें साल में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना होगा, हमें सिंपली 12 से डिवाइड कर देना होगा, यानी जो हमारा पैसा देखिए 16.67 साल तक हमें रेगुलर इनकम जनरेट करके देगा। ये कब हो रहा है, जब मैं ये मान करके चल रहा हूं कि हमारा पैसा जो 50 लाख हमने इन्वेस्ट किया था वो बिल्कुल फिक्स है, ना तो घट रहा है ना तो बढ़ रहा है, मार्केट के उतार चढ़ाव से डिस्टर्ब नहीं हो रहा है। मैंने ऐसा क्यों किया, ताकि हमारा कैलकुलेशन सिंपल रहे। अगर हम केवल 50 लाख इन्वेस्ट करके अगर हमारा पैसा ना तो घटे ना तो बढ़े और mutual fund के माध्यम से SWP के माध्यम से प्रत्येक महीने 0.5% पैसा विड्रॉ करें तो हमारा ये पैसा जो है वो लगभग 17 साल तक, पौने 17 साल आप मान सकते हैं, पौने 17 साल तक ये पैसा चलता रहेगा और मंथली बेसिस पर हमारे बैंक अकाउंट में पैसे आते रहेंगे, ठीक है। चलिए अब हम लोग अलग किसी mutual fund के हिसाब से कैलकुलेशन कर लेते हैं। आप किसी भी mutual fund में उठाएंगे और कुछ भी आप अपना इन्वेस्टमेंट करेंगे, अगर आप 0.5% मंथली बेसिस पर निकालते हैं तो आपका पैसा इतना ही साल तक चलेगा ही चलेगा। चलिए देखते हैं कैसे। इससे पहले मैंने HDFC balance advantage fund के हिसाब से कैलकुलेट किया था, अब मैं SBI blue chip fund के हिसाब से आपको कैलकुलेट करके दिखाने की कोशिश कर रहा हूं कि कोई भी आप अमाउंट इन्वेस्ट करेंगे या फिर एनएवी रेट कुछ भी होगा, अगर आप 0.5% निकालते हैं तो आपका 16.67 साल ही आपका पैसा चलेगा। यहाँ पर अगर देखिए, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूं कि इसका आज का जो एनएवी का रेट है वो कितना है, नवासी दशमलव सात चार रुपया है। मैं यहाँ पर अब इन्वेस्टेड अमाउंट को भी बदल देता हूँ, इन्वेस्टेड अमाउंट को मैं कर देता हूँ 20 लाख रुपए। मैं आपको समझाने की कोशिश ये कर रहा हूँ कि आप कितना भी इन्वेस्ट करें, एनएवी रेट कुछ भी हो, अगर 0.5% आप मंथली बेसिस पर निकालते हैं तो उस दौरान आपका जो ये अमाउंट हर महीने पैसे जनरेट करके देगा। जब मार्केट में उतार चढ़ाव को हम लोग इग्नोर कर दें तो ये 16.67 साल ही चलेगा। कैसे देखते हैं, देखिए टोटल जो हमने 20 लाख इन्वेस्ट किया इस रेट से हमें टोटल कितना यूनिट अलॉट होगा। यूनिट अलॉट करने के लिए हमें यहाँ पर इससे डिवाइड कर देना होगा।
स्क्रीन पर देखिए 20 लाख हमने इन्वेस्ट किया था, एनएवी का रेट ये चल रहा है, टोटल जो हमें यूनिट मिला वो मिला, आप स्क्रीन पर देखिए बाईस हज़ार दो सौ छियासी, देखिए बाईस हज़ार दो सौ छियासी, मैं कैलकुलेशन को ईजी रखने के लिए इसको इग्नोर कर रहा हूँ, बाईस हज़ार दो सौ छियासी यूनिट्स हमें मिल जाएंगे, ठीक है। और चूंकि हमें पॉइंट फाइव परसेंट निकालना है, हमने इन्वेस्टमेंट कितना किया था 20 लाख, और इसका पॉइंट फाइव परसेंट अगर हम लोग निकालते हैं तो देखिए कितना आता है, ये यूनिट याद, याद रखिएगा बाईस हज़ार दो सौ छियासी, ठीक है। अब हम लोग को जो हमने इन्वेस्टमेंट किया था 20 लाख, इसका हमें कितना निकालना है पॉइंट फाइव परसेंट, तो ये जो वैल्यू आती है वो दस हज़ार रुपये आती है। यानी कि दस हज़ार रुपये हम मंथली अगर हम लोग निकालें और दस हज़ार निकालने के लिए कितने यूनिट हमें सेल करना होगा, तो आज के एनएवी के रेट नवासी दशमलव सेवन चार जो था उससे अगर, अगर हम लोग डिवाइड कर दें तो ये जो वैल्यू आती है ये आती है, आप स्क्रीन पर देखिए एक सौ ग्यारह दशमलव चार तीन, यानी कि मंथली हमें इतना यूनिट सेल आउट करना होगा, मतलब आपको नहीं एएमसी आपका सेल आउट करके आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर देती है। अब जो टोटल हमें यूनिट्स अलॉट हुए थे 20 लाख इन्वेस्ट करने पर, उसमें अगर इतने से हम लोग भाग दे दें तो टोटल कितने महीने हमारा ये मंथली बेसिस पर हमारे बैंक अकाउंट में आता रहेगा ये हमें पता चल जाएगा, ठीक है। तो जो टोटल हमें यूनिट अलॉट हुए थे उसमें हम लोग इतने से डिवाइड करेंगे। स्क्रीन पर आप देखिए बाईस हज़ार दो सौ छियासी हमें यूनिट्स अलॉट हुए थे और एक महीने दस हज़ार रुपया निकालने के लिए इतना यूनिट सेल आउट करना पड़ेगा एएमसी को, यानी कि टोटल जो हमारा ये पैसा चलेगा वो 200 महीने चलेगा। अभी मैंने आपको दिखाया था HDFC balance advantage fund में, उसमें भी आपका पैसा 200 महीने ही चल रहा था। अगर इसको मैं आ, साल से कन्वर्ट करने के लिए 12 से अगर डिवाइड कर देता हूँ तो यहाँ पर देखिए आपका जो पैसा चला वहाँ पर भी 16 साल के आसपास चला था, यहाँ पर भी 16 साल के आसपास ही चल रहा है। मतलब कि एनएवी रेट कुछ भी हो, किसी भी mutual fund में आप इन्वेस्ट करें, किसी भी इन्वेस्टेड अमाउंट को लेकर के आप आगे बढ़े, अगर आप ये माने कि मार्केट के उतार चढ़ाव से आपका पैसा डिस्टर्ब नहीं हो रहा है, इग्नोर कर देते हैं आप मार्केट को, तो उस दौरान आपका पैसा जो है वो 16 साल सात दस, दशमलव सात तीन यानी कि लगभग पौने सत्रह साल आपका पैसा चलेगा और आपके बैंक अकाउंट में सत्रह साल तक पैसा क्रेडिट होता रहेगा, ठीक है। लेकिन ये तभी होगा जब हम लोग ये इग्नोर कर दें कि मार्केट बिल्कुल कांस्टेंट है, मार्केट ना तो बढ़ रहा है ना तो घट रहा है। लेकिन मार्केट ऐसा तो होगा नहीं। 16 साल में mutual fund अगर आप देखेंगे, पिछले 15 सालों का अगर आप रिकॉर्ड देखेंगे तो लगभग जो इंडेक्स फंड है वो हमें 12 से 15 प्रतिशत का रेट ऑफ रिटर्न देता है। यानी कि अभी हमने इसको बिल्कुल इग्नो-, इग्नोर कर दिया था, तब हमारा पैसा इतना लगभग 17 साल चल रहा था। अगर हम लोग 12 प्रतिशत सी ए जी आर के हिसाब से कैलकुलेट करें कि हमारा पैसा 12 प्रतिशत के हिसाब से हर साल बढ़ रहा होगा, जब हमने 50 लाख इन्वेस्ट किया था HDFC balance advantage fund में और इसका आज का जो एनएवी चल रहा था वो चल रहा था पाँच सौ चार दशमलव चार चार। तो इससे जब हम लोग डिवाइड करेंगे तो हमें टोटल यूनिट्स मिल जाते थे कि कितना यूनिट हमें अलॉट किया जाएगा, ठीक है। तो यूनिट्स की संख्या लगभग हमारा आ रहा था नौ हज़ार नौ सौ बारह, ठीक है, नौ हज़ार नौ सौ बारह यूनिट आ रहा था। अब मंथली बेसिस पर हम यहाँ से पच्चीस हज़ार ले रहे थे, तो पच्चीस हज़ार लेने के लिए आ, हम लोग कैसे कैलकुलेशन करेंगे, पच्चीस हज़ार में हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे एनएवी से। पच्चीस हज़ार से लेने के लिए एनएवी पाँच सौ चार रुपया चौवालीस पैसा से डिवाइड कर देंगे, यानी मंथली बेसिस पर हमारा जो यूनिट है इतना सेल आउट हो रहा है लगभग उनचास दशमलव पाँच पाँच के हिसाब से, ठीक है। अब इस कैलकुलेशन तक हम लोग ये मान करके चल रहे थे कि मार्केट बिल्कुल कांस्टेंट है, लेकिन मार्केट ऐसे तो बिहेव नहीं करती है। मार्केट तो हमेशा लगभग एवरेज बारह प्रतिशत के हिसाब से बढ़ेगी, जैसा पिछला रिकॉर्ड हमने देखा है। तो उस हिसाब से जो हमारा इन्वेस्टेड अमाउंट है, जो हमने पचास लाख इन्वेस्ट किया था, वो अगले साल बारह प्रतिशत के हिसाब से बढ़ जाएगी, ठीक है, अगले साल बारह प्रतिशत के हिसाब से बढ़ जाएगी। तो इसको अगर हम लोग बारह प्रतिशत इसमें ऐड कर दें, ठीक है, बारह प्रतिशत अगर हम लोग निकालते हैं तो ये वैल्यू आती है छः लाख, और जो हमारा पचास लाख था इसमें मैं इसको जोड़ देता हूँ, ठीक है, पचास लाख मैं इसको जोड़ देता हूँ, तो हमारा जो अब अमाउंट बन गया वो पाँच लाख साठ हज़ार बन जाएगा, माफ़ कीजिएगा छप्पन लाख बन जाएगा, छप्पन लाख बन जाएगा। अब इस छप्पन लाख में से आप ध्यान से सुनिएगा, इस छप्पन लाख में से जो हमारा उस समय का जो रेट था एनएवी का, वो भी बारह प्रतिशत के हिसाब से बढ़ गया होगा। तो यानी पाँच सौ चार रुपया जो था, पाँच सौ चार रुपया चौवालीस पैसा, इसको हमें क्या करना पड़ेगा, एक सौ बारह प्रतिशत निकालना पड़ेगा। तो अब इसका एनएवी का जो रेट होगा वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा पाँच सौ चौंसठ रुपया और इतना पैसा। अब हमें कितना रुपया निकालना है मंथली, पच्चीस हज़ार रुपया यहाँ से निकालना था। तो पहले जब हम लोग पच्चीस हज़ार निकाल रहे थे पहले साल में, तो हमें कितना यूनिट सेल आउट करना पड़ता था, उनचास दशमलव पाँच पाँच लगभग, ठीक है, उनचास दशमलव पाँच पाँच। लेकिन जब हमारा एनएवी का रेट बढ़ जाएगा, एनएवी का रेट बढ़ गया और हमारा जो इन्वेस्टेड अमाउंट था वो भी बारह प्रतिशत से बढ़ गया और लगभग छप्पन लाख हो गया, तो उस दौरान इसी पच्चीस लाख को निकालने के लिए हमें इससे कम यूनिट को सेल आउट करना पड़ेगा। कैसे, ध्यान से समझिएगा। यानी कि अभी जो हमारा इतना रुपया है, हमें कितना निकालना, पच्चीस हज़ार निकालना है, तो यानी इससे हम लोग इस पच्चीस हज़ार में डिवाइड कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा। इसको राउंड फिगर कर देते हैं, पाँच सौ पैंसठ मान लेते हैं, ठीक है। तो पच्चीस हज़ार, ध्यान से देखिएगा, पच्चीस हज़ार डिवाइडेड बाई पाँच सौ पैंसठ हम लोग कर देंगे। तो अब देखिए, अब जो पहले साल में आपको पच्चीस हज़ार निकालने के लिए उनचास दशमलव पाँच पाँच यूनिट सेल आउट करना पड़ता था, अगले साल जब आपका पैसा चौदह बारह प्रतिशत के हिसाब से बढ़ जाएगा तो अब यूनिट की संख्या आपको कम निकालनी पड़ेगी, यानी सिर्फ चौवालीस दशमलव दो चार यूनिट ही आपको निकालना है, सिर्फ चौवालीस दशमलव दो चार यूनिट ही आपको निकालना है, ठीक है। इसके बाद से अगले साल फिर से जब आपका पैसा ग्रो कर जाएगा बारह प्रतिशत के हिसाब से, तो ये जो पहले साल आप उनचास यूनिट निकाल रहे थे, दूसरे साल चौवालीस, हो सकता है अगले साल आपको सिर्फ उनतालीस यूनिट निकालना पड़े, हो सकता है उसके अगले साल सिर्फ पैंतीस यूनिट, उसके बाद से जैसे जैसे आपका पैसा ग्रो करेगा ये यूनिट की संख्या लगातार घटती चली जाएगी। और रूल ऑफ 72 के हिसाब से हम लोग ये जानते हैं कि हमारा पैसा कितने साल में डबल हो जाएगा, तो 72 में जो एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न है उसे हम लोग भाग दे देते हैं। तो जो हम एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न मान रहे हैं वो 12% मान करके चल रहे हैं सी ए जी आर, तो लगभग 6 साल में हमारा पैसा डबल हो जाएगा। यानी कि जो पैसा हम लोग इन्वेस्ट किए हुए हैं, ध्यान से सुनिएगा, जो पैसा हम लोग इन्वेस्ट किए हुए हैं वो छः साल में पैसा डबल हो जाएगा, छः साल में पैसा डबल, डबल हो जाएगा। तो हर छः साल में हमारा पैसा क्या हो रहा है, डबल होता जा रहा है, डबल होता जा रहा है। लेकिन SWP के माध्यम से हम क्या कर रहे हैं कि हर महीने पॉइंट फाइव परसेंट निकाल रहे हैं, यानी साल का लगभग आधा प्रतिशत हम लोग निकाल रहे हैं। तो हमारा ये पैसा एक्चुअल में छः साल में डबल नहीं होगा, बल्कि अब जो हमारा बारह प्रतिशत एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न था उसमें से छः प्रतिशत तो हम लोग साल का निकाल ले रहे हैं। तो अब हमें जो इफेक्टिव रेट ऑफ रिटर्न मिलेगा वो कितना मिलेगा, छः प्रतिशत मिलेगा। तो बहत्तर में अगर हम लोग छः से डिवाइड कर दें तो हमें हमारा पैसा SWP के मतलब हर महीने निकालने के बावजूद भी 12 साल में हमारा पैसा जस्ट डबल हो जाएगा। तो जब 12 साल में पैसा डबल हो जाएगा तो यूनिट्स की संख्या क्या हो जाएगी, जस्ट आधी हो जाएगी। यानी 12 साल में आपका जो यूनिट निकाल रहे थे वो जस्ट आधा हो जाएगा। ये हर साल यूनिट की संख्या आपकी घटती चली जाती है, इस वजह से ये पैसा कभी खत्म ही नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आप जो देख रहे थे कि जो पहले वाले कैलकुलेशन में मैंने आपको समझाया था कि जब हम लोग बिल्कुल कांस्टेंट मान लें कि मार्केट कांस्टेंट है, आपका पैसा ना तो बढ़ रहा है ना तो घट रहा है, उस दौरान भी आपका पैसा कितने साल चल रहा था, सोलह दशमलव सात चार ईयर चल रहा था, सोलह दशमलव सात लगभग पौने सत्रह साल पैसा चल रहा था। ये तब चल रहा था जब मार्केट कांस्टेंट था, लेकिन मार्केट बारह प्रतिशत सी ए जी आर के हिसाब से लगातार बढ़ रहा है, तो ये सोलह साल नहीं बल्कि लाइफ टाइम चलेगा, जब तक आप जीवित रहेंगे तब तक चलेगा और उसके बाद भी ये पैसा चलेगा, आपके नॉमिनी को आपको पैसा क्रेडिट कर दिया जाता है। तो ये पैसा कभी खत्म ही नहीं होता है। ये इसी सिद्धांत पर काम करता है कि बाल्टी से आप उतना ही पानी निकालिए जितना आपका पानी आ रहा है उससे आधे रेट से। इससे क्या होगा कि ये बाल्टी कभी खत्म ही नहीं होगा। ये प्रैक्टिकल एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूं, आप खुद करके देखिएगा। जितने रेट से पानी आ रहा है, जितने स्पीड से पानी आ रहा है, उससे आधे स्पीड से पानी निकालिए, बाल्टी कभी खाली नहीं होगा। ये इसी सिद्धांत पर काम करता है SWP. और मैथमेटिकल कैलकुलेशन के माध्यम से भी मैंने आपको समझाने की कोशिश की कि यूनिट्स लगातार साल दर साल आपका घटता चला जाएगा जब एनएवी का रेट बढ़ेगा, जब आपका पैसा ग्रो कर रहा होगा सी ए जी आर बारह प्रतिशत के हिसाब से। ठीक है, तो यूनिट्स जो होता है वो कभी खत्म नहीं होता है। क्यों नहीं खत्म होता है? क्योंकि यूनिट्स तो आपको फिक्स अलॉट हो चुका है, लेकिन पर मंथ जो आपका यूनिट सेल आउट होकर के आपको पैसे क्रेडिट किए जाएंगे वो यूनिट साल दर साल साल दर साल घटता जाएगा, कम यूनिट बेचने पड़ेंगे, कम यूनिट बेचा जा रहा है, बार बार वो यूनिट्स की संख्या कम होती जा रही है, तो वो पैसा कभी खत्म ही नहीं होगा, कभी भी खत्म नहीं होगा, जिंदगी भर चलेगा। लेकिन इसके लिए शर्त यह है कि जितना भी रिटर्न आपको आपका mutual fund दे रहा है, एक्सपेक्टेड है, उसका आधा ही आप साल का निकालिए। जैसे बारह प्रतिशत दे रहा है तो हम छः, छः प्रतिशत ही साल का निकालेंगे, यानी मंथली बेसिस पर बारह से भाग दे दीजिए, पॉइंट फाइव परसेंट ही हमको मंथली बेसिस पर निकालना होगा, तभी ये कॉन्सेप्ट काम करेगा और आपका पैसा कभी खत्म नहीं होगा। ठीक है, उम्मीद करता हूं आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। बावजूद इसके अगर आपका SWP को लेकर के कोई भी कंफ्यूजन रहता है तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।